हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट में एक करोड़ उनसठ लाख रुपए का घोटाला करने के मामले में आरोपी कांग्रेस नेता शेख हुसैन और इकबाल इस्माइल वेलजी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जबकि इस मामले में गिरफ्तारी से बचने के लिए दोनों ने एड़ी चोटी का जोर लगाया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से भी राहत न मिलने पर रविवार को प्रथम श्रेणी न्याय दंड अधिकारी की अदालत में इन्होंने सरेंडर कर दिया।
यहाँ से क्राइम ब्रांच की आर्थिक अपराध अन्वेषण शाखा ने दोनों को अपने हिरासत में लिया। शेख हुसैन शहर कांग्रेस के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। 1 जनवरी 2011 से 31 दिसंबर 2016 के बीच हुसैन ताजुद्दीन बाबा दरगाह ट्रस्ट के अध्यक्ष थे, जबकि वेलजी सचिव पद पर कार्यरत थे। दोनों ने मिलकर ट्रस्ट में जमा हुई रकम में हेराफेरी की। धर्मदाय आयुक्त से अनुमति लिए बगैर आर्थिक लेन देन किए गए। इस दौरान ट्रस्ट का ऑडिट भी नहीं किया गया। 5 वर्ष में कुल एक करोड़ उनसाठ लाख रुपए का घोटाला किया गया। कुछ समय पहले निराला सोसाइटी ताजबाग निवासी ताज अहमद अली उम्र 53 वर्ष ने ट्रस्ट के सचिव का पदभार संभाला। इसके बाद ट्रस्ट में हुए आर्थिक लेन देन का ऑडिट करवाया गया। ऑडिट रिपोर्ट में हुसैन के कार्यकाल में हुआ घोटाला सामने आया। 22 सितंबर 2022 को ताज अहमद ने सक्करदरा पुलिस से लिखित शिकायत की। पुलिस ने प्राथमिक जांच के बाद हुसैन और वेलजी के खिलाफ विविध धाराओं के तहत धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया। गिरफ्तारी से बचने के लिए दोनों ने सत्र और उच्च न्यायालय में अपील की, लेकिन राहत नहीं मिली। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट की शरण में गए। 2 सप्ताह पहले सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस सुनवाई में सर्वोच्च न्यायालय ने भी हुसैन को राहत देने से इनकार किया और 14 दिन के भीतर सरेंडर होने के आदेश दिए गए। रविवार को हुसैन ने आत्मसमर्पण कर दिया। ईओडब्ल्यू की टीम ने उन्हें गिरफ्तार कर प्रथम श्रेणी न्याय दंडाधिकारी की अदालत में पेश किया। न्यायालय ने हुसैन को 10 मई तक पुलिस हिरासत में रखने के आदेश दिए हैं। डीसीपी अर्चित चांडक के मार्गदर्शन में एपीआई सागर आव्हाड प्रकरण की जांच कर रहे हैं।
अ, हे ताजबागच्या केसमध्ये अ, सप्टेंबरमध्ये आम्हाला एक अर्ज प्राप्त झाली होती यू डब्ल्यूमध्ये. त्याच्यामध्ये इन्क्वायरी झालेली होती. इन्क्वायरीच्या नंतर प्रायमाफेसी ऑफेन्स दिसलेला होता. अ, त्यामुळे चारशे साठ ऑब्लिक दोन हजार बावीस सक्करदरामध्ये गुन्हा दाखल झालेला होता. कलम चारशे वीस, चारशे नऊ आणि चौतीस आय पी सी. त्याच्यानंतर याच्या याच्यामध्ये जे आरोपी होते तत्कालीन अ, ताजबागचे अध्यक्ष अ, शेख हुसेन आणि सचिव अ, इकबाल वालजी हे कोर्टामध्ये पण गेले होते. लोअर कोर्ट, हायकोर्ट, त्याच्यानंतर सुप्रीम कोर्ट अ, बेलसाठी. अ, त्याच्यानंतर सर्वोच्च कोर्टमध्ये त्यांची बेल फेटाळली होती. त्यानंतर आम्ही यांना अटक केलेले आहे अ, आणि अ, तीन दिवसची आम्हाला पी सी आर भेटलेली आहे. आता जेव्हा ऑफेन्स दाखल झालेला होता त्याच्यामध्ये प्रायमा फेसी एक करोड एकोणसाठ लाख जवळपास हे रक्कम होती फसवणूकची. आता इन्व्हेस्टिगेशनमध्ये परत आम्हाला आता दिसणार की जे जर अजून आहे फसवणूकची रक्कम किंवा आम्ही ऑडिट पण करणार आणि प्रॉपर डॉक्युमेंटरी एव्हिडन्सेस बघणार, बँक अकाउंटचा शोध घेणार, टेक्निकल एव्हिडन्सेस घेणार आणि अजून काही आहे तो बघणार. आता इन्व्हेस्टिगेशनमध्ये ते इन्व्हेस्टिगेशनचा पार्ट आहे, कारण की आरोपी कालच अटक झालेले आहे, शेख हुसेन आणि इक्बाल इक्बाल तो त्याच्यामध्ये आम्ही आता दिसणार आम्हाला.
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।